नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel vidhya mantra पर। दोस्तों, मैं चंचल कुमार आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी परेशान हैं बीपीएससी रिज़ल्ट को लेकर कि रिज़ल्ट कब तक आएगा और इसको लेकर आप आए दिन तमाम चैनल्स पे सब न्यूज़ देखते हैं और साथ ही व्हाट्सएप ग्रुप में मैसेज रीड करते हैं कि आखिर रिज़ल्ट कब तक आएगा। दोस्तों, हम आपको एक बात स्पष्ट कह देना चाहते हैं रिज़ल्ट को लेकर कि जैसे आप सभी जानते हैं कि BPSC_TRE का रिज़ल्ट बहुत जल्द आने वाला है और इसके लिए आप साफ साफ जो आज का पेपर का कटिंग न्यूज़पेपर में भी आपको आज दे दिया है, जैसे कि आप साफ साफ स्क्रीन पे देख सकते हैं कि 15 को आ सकता है शिक्षक नियुक्ति परीक्षा का रिजल्ट, यानी कि जो शिक्षक नियुक्ति है BPSC_TRE का, उसका रिजल्ट आपको 15 को आ सकता है। और इसमें क्या कुछ कहा गया है मैं आपको दिखाता हूँ। प्राथमिक, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक विद्यालयों में एक लाख सत्तर हज़ार रिक्त पदों पर शिक्षक नियुक्ति के लिए बीतो बीते दिनों ली गई परीक्षा का रिजल्ट 15 अक्टूबर को संभावित, यानी 15 अक्टूबर को रिजल्ट संभावित है। सभी श्रेणियों का रिजल्ट एक साथ आएगा। बीपीएससी के एक वरीय अधिकारी ने कहा है कि इसकी तैयारी अंतिम चरण में है, पंद्रह सोलह अक्टूबर को इसे निकाल दिया जाएगा, यानी कि रिजल्ट सभी का एक साथ आएगा। पंद्रह या सोलह तारीख को इसका रिजल्ट एक साथ निकाल दिया जाएगा, यानी कि जो बीपीएससी से एग्ज़ाम हुआ है प्राथमिक का, माध्यमिक का, उच्च माध्यमिक का, सभी का रिजल्ट पंद्रह सोलह अक्टूबर को एक साथ निकाल दिया जाएगा। उधर बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने भी गुरुवार देर शाम ट्वीट कर रिजल्ट जल्द निकालने की बात कही। इसमें लग रहे समय की वजह से सोलह सौ चौंतीस मेरिट लिस्ट का एक साथ बनाया जाना है, क्योंकि दोस्तों आप सभी जानते हैं लगभग बिहार में अड़तीस ज़िले हैं और इन अड़तीस ज़िलों में आप देखेंगे लगभग हाँ, लगभग 43 सब्जेक्ट्स हैं जिनका रिजल्ट आना है, यानी टोटल सोलह सौ चौंतीस यहाँ पे मेरिट बनना है, जिसको लेकर कि थोड़ा समय लग रहा है। हालांकि आप साफ-साफ देख सकते हैं जो संभावना व्यक्त की जा रही है कि पंद्रह सोलह अक्टूबर को रिजल्ट एक साथ सभी का आने जा रहा है। साथ ही आपको मैं आगे ये बता दूँ कि इस माह के अंत तक जो आप देखेंगे, यानी कि अक्टूबर महीने के लास्ट तक आप देखेंगे कि सत्तर हज़ार नए शिक्षकों का विज्ञापन निकलेगा, यानी जो आपका एडवर्टीजमेंट है वो भी इस महीने के अंत तक निकल जाएगा सत्तर हज़ार शिक्षक की नियुक्ति के लिए। जैसा कि आप सभी यहाँ देख रहे हैं कि इसके अंदर आपका छः से आठ जैसे है, नौ से दस है माध्यमिक और उच्च माध्यमिक ग्यारहवीं से बारहवीं का जो आपका रिक्ति है वो लगभग सत्तर हज़ार से ज़्यादा है। साथ साथ आपको यहाँ पे एक अपडेट मैं और दे दूँ कि जिन अभ्यर्थियों का इस बार सिलेक्शन नहीं हो पाएगा BPSC_TRE वन में, यानी टीआरई वन में जिसका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, उनका सिलेक्शन अब सीधा BPSC_TRE टू में होगा, क्योंकि वो लोग अभी से तैयारी में लग जाएं और BPSC_TRE टू में लगभग जो भी सीटें आपके लिए पर्याप्त हैं, आप अभी से तैयारी करेंगे तो आपकी नौकरी हो जाएगी। साथ ही मैं आपको ये बता दूं कि जो BPSC_TRE का सीट बचेगा, यानी जो सीटें नहीं भरेंगी उन सीटों को अगले बीपीएससी टू में ऐड कर दिया जाएगा, यानी कि बीपीएससी टू में उन सीटों को ऐड कर दिया जाएगा, जिससे कि रिक्तियों की संख्या बढ़ सकती है।
तो लिहाजा आप सभी देख रहे हैं कि जो बहुत से ऐसे अभ्यर्थी जो कि क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं या फिर जो जो सीटें खाली रहेंगी जिन विषयों के अंदर, वो सभी विषयों की सीटें अगली बीपीएससी की बहाली में ऐड हो जाएँगी। तो ऐसे में सीटों की संख्या सत्तर हज़ार से अधिक हो सकती हैं, ऐसी बात सचिवालय के अंदर चल रही है। अब देखने वाली बात ये होगी कि सीटें कितनी ज़्यादा होती है, तो वक्त बताएगा। फिलहाल मैं इतना आपको कह दूँ कि रिज़ल्ट को लेकर बहुत तेज़ी से काम चल रहा है और ये बात मैं बता दूँ कि रिज़ल्ट लगभग लगभग बन के तैयार भी हो रहा है, क्योंकि इसको सिर्फ एक चीज़ का इंतज़ार है। जैसा, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि माननीय उच्चतम न्यायालय में बीएड और डी डीएलएड प्रकरण का मैटर चल रहा है, जो कि अब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की देखरेख में जस्टिस अनिरुद्ध की बेंच में सुनाई जाएगी। और इसमें क्या कुछ होता है ये वक्त बताएगा। जो भी हो खैर अच्छा हो और रिजल्ट सबका है, क्योंकि अभ्यर्थी बहुत परेशान है और उनको जल्दी नियुक्ति मिले। और साथ ही जो बी पी एस सी टू का एडवर्टीज़मेंट के लिए साथ यहाँ पे कुछ अभ्यर्थी ये कह रहे हैं कि इससे पहले जो है सरकार रिजल्ट को लेकर हाँ बहुत कुछ बड़ा बदलाव भी कर सकती है, क्योंकि ऐसा सुनने में आ रहा है कि रिजल्ट के साथ आपका योगदान भी कराया जा सकता है। और इसके लिए सभी जिलों में बहुत ज़ोरों से तैयारी यहाँ चल रही है, सभी कर्मी छुट्टी रद्द कर दी गई है। साथ ही साथ आप ये देखेंगे कि वहाँ पे जितनी उप उपकरण उनकी व्यवस्था की जा रही है, दंडाधिकारी की व्यवस्था की जा रही है, ताकि वहाँ पे कोई भी अव्यवस्था ना फैले और सभी नियमतः सारा काम हो जाए और तय समय सीमा में सबको योगदान करा दिया जाए। फिर उसके बाद उनकी आगे जो इंडक्शन ट्रेनिंग है वो कराई जाए। तो इन सब बातों को लेकर विभाग काफ़ी गंभीर है फ़िलहाल, इसलिए थोड़ा मामला रुका हुआ है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो मामला फ़िलहाल सुप्रीम कोर्ट के अंदर है, लिहाजा इसकी सुनवाई भी संभवतः बीस अक्टूबर को होगी, जैसा कि हम सभी जान रहे हैं। लेकिन हो सकता है कि उस वन टू फाइव को रिज़ल्ट छोड़ के बाकी रिज़ल्ट डिक्लेयर पंद्रह सोलह अक्टूबर कर दे। लिहाजा देखने वाली बात ये होगी कि रिज़ल्ट एग्जैक्टली जो पेपर में आपको यहाँ पे कह रहा है कि पंद्रह या सोलह को जारी होगा, वो पंद्रह सोलह को जारी होता है या ये आपका बीस के बाद होता है। लेकिन इतना तय है कि रिज़ल्ट इस महीने आना तय हो रहा है, क्योंकि इस महीने सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो फिलहाल आप पेशेंस रखिए, हिम्मत मत हारिए और लेटेस्ट सब अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। तब तक thank you, take care, bye bye.